Raja Ram Mohan Roy का जन्म पश्चिम बंगाल में हुगली ज़िले के राधानगर गाँव में 22 मई 1772 को हुआ था। उनकी प्रारंभिक शिक्षा गाँव में हुई। उनके पिता रमाकांत राय वैष्णव थे। उन्हें उच्च शिक्षा के लिए पटना भेजा गया। तीव्र बुद्धि होने के कारण उन्होंने 15 वर्ष की आयु तक बांग्ला, पारसी, अरबी और संस्कृत सीख ली थी। Raja Ram Mohan Roy मूर्ति पूजा और रूढ़िवादी हिंदू परंपराओं के विरुद्ध थे। वे सभी प्रकार के अंधविश्वास के खिलाफ थे। अपने पिता से मतभेद होने पर उन्होंने घर छोड़ दिया। उन्होंने घर लौटने से पहले काफ़ी यात्राएँ की। जब वे वापस घर लौटे तब परिवार ने उनकी शादी करा दी, यह सोचकर कि वे बदल जाएँगे। परंतु ऐसा नहीं हुआ। वे वाराणसी चले गए। उन्होंने वहाँ वेदों, उपनिषदों एवं हिंदू दर्शन का गहन अध्ययन किया। जब उनके पिता की मृत्यु हुई तो वे मुर्शिदाबाद लौट आए। उन्होंने ईस्ट इंडिया कंपनी के राजस्व विभाग में नौकरी शुरू कर दी। वे जॉन डिग्बी के सहायक के रूप में कार्य करते थे। वहाँ वे पश्चिमी संस्कृति एवं साहित्य के संपर्क में आए। उन्होंने जैन विद्वानों से जैन धर्म की और मुस्लिम विद्वानों से सूफीवाद की शिक्षा प्राप्त की। Raja Ram Mohan Roy ने समाज की कुरीतियों जैसे सती प्रथा, बाल विवाह के खिलाफ खुलकर संघर्ष किया। उन्होंने governor general Lord William Bentinck की मदद से सती प्रथा के खिलाफ कानून बनवाया। उन्होंने कहा कि सती प्रथा का वेदों में कोई स्थान नहीं है। उन्होंने घूम घूम कर लोगों को सती प्रथा के खिलाफ जागरूक किया। उन्होंने लोगों की सोच में बदलाव लाने का अथक प्रयास किया। उन्होंने 1814 में आत्मीय सभा का गठन कर समाज में सामाजिक और धार्मिक सुधार लाने का प्रयास किया। उन्होंने महिलाओं के फिर से शादी करने और संपत्ति में हक के लिए अभियान चलाया। उन्होंने सती प्रथा और बहुविवाह का विरोध किया। उस समय समाज में अनेक कुरीतियाँ और पिछड़ापन था। Raja Ram Mohan Roy यूरोपीय प्रगतिशील एवं आधुनिक विचारों से प्रभावित थे। उन्होंने स्त्री शिक्षा का समर्थन किया। उन्होंने अंग्रेज़ी, विज्ञान, पश्चिमी चिकित्सा और प्रौद्योगिकी के अध्ययन पर बल दिया। वे अंग्रेज़ी शिक्षा को पारंपरिक शिक्षा प्रणाली से बेहतर मानते थे। उन्होंने 1822 में अंग्रेज़ी शिक्षा पर आधारित स्कूल की स्थापना की। उन्होंने न केवल सती प्रथा जैसी कुरीति को समाप्त किया, बल्कि लोगों के सोचने समझने का नज़रिया बदला। नवंबर 1830 में उन्होंने ब्रिटेन की यात्रा की। उनका निधन 27 सितंबर 1833 को हुआ।